जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। क्या पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump को जेल होने वाली है? खबरें आ रही हैं कि भैया वो सरेंडर करने वाले हैं और ये सब जो पूरा मामला है जुड़ा हुआ है एक पॉर्न एक्ट्रेस से जुड़ा हुआ। क्या कुछ ये पूरा मामला, इसी बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, उस पर जाके आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे कि आपको हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलेगी। अब बात करें आज के टॉपिक की, तो देखिए Donald Trump जब से अमेरिका के राष्ट्रपति बने हैं तब से वो लगातार विवादों में रहे हैं। ऐसा एक समय नहीं गया जब वो विवादों में ना रहे हों। अमेरिका के राष्ट्रपति पद से जब वो हटे रहे थे उस समय भी कैपिटल हिल के ऊपर क्या कुछ हुआ था ये हम सबने देखा था। तो ऐसे में एक बड़ा सवाल ये पैदा हो जाता है कि Donald Trump का अब ये कौन सा मामला निकलकर सामने आ गया जिसमें कि उनको जेल हो सकती है। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Donald Trump जो कि एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर इम्पैक्ट डाला था जब वो अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे, लेकिन इस समय उनके सितारे गर्दिश में चल रहे हैं। दरअसल अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump पर एक क्रिमिनल केस चलने वाला है। न्यूयॉर्क की मैनहट्टन ग्रैंड जूरी ने गुरुवार को ट्रंप पर मुकदमा चलाने का फैसला किया है। ट्रंप पर यह केस 2016 के राष्ट्रपति चुनाव से पहले पॉर्न स्टार के साथ अफेयर और उसे चुप रहने के लिए पैसे देने के आरोप पर चलेगा। ट्रंप अमेरिका के पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जिन पर आपराधिक मामला चलने वाला है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ट्रंप को इस केस के बारे में जानकारी दे दी गई है। उनके वकील से कहा गया है कि वो 4 अप्रैल तक मैनहट्टन कोर्ट में ट्रंप का सरेंडर कराएं। इसके बाद ट्रंप पर लगे आरोपों का खुलासा किया जाएगा। पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump ने केस पर कहा कि मुझ पर लगाए गए सभी आरोप झूठे हैं, इसकी न्यूयॉर्क में निष्पक्ष सुनवाई नहीं हो सकती, ये जो बाइडेन पर भारी पड़ेगा। वहीं अमेरिका की जनता सब समझती है कि कट्टरपंथी और वामपंथी डेमोक्रेट क्या कर रहे हैं। पॉर्न स्टार को पैसे देकर चुप कराने का आरोप उनके ऊपर 2006 में लगा था, जब उसके साथ उनकी एक तस्वीर खासी वायरल हुई थी। पॉर्न स्टार ने किताब में कई सारे खुलासे किए थे, जैसे कि पॉर्न स्टार को पैसे देकर चुप कराने का मामला 2006 का बताया जाता है। तब Donald Trump एक रियल एस्टेट कारोबारी थे। पॉर्न स्टार stormy daniels तब 27 साल की थी और ट्रंप करीब 60 साल के। जुलाई 2006 में एक गोल्फ टूर्नामेंट के दौरान स्टॉर्मी और ट्रंप की मुलाकात हुई थी। स्टॉर्मी ने अपनी किताब फुल डिस्क्लोजर में इस मुलाकात का जिक्र किया है। उन्होंने बताया कि जब ट्रंप से उनकी मुलाकात हुई तब उनकी तीसरी पत्नी मेलेनिया ने बेटे बैरन को जन्म दिया था। बैरन को जन्म लिए महज 4 महीने ही हुए थे। अपनी किताब में स्टॉर्मी ने बताया कि ट्रंप के बॉडीगार्ड्स ने उन्हें एक नए स्टार के पेंटहाउस में डिनर के लिए बुलाया। किताब में उन्होंने ट्रंप के साथ बने संबंधों और उसके शारीरिक बनावट का भी जिक्र किया था। इसके बाद दोनों के बीच अफेयर शुरू हो गया था। वहीं आरोप यह भी है कि 2016 में राष्ट्रपति चुनाव से ठीक पहले ट्रंप ने स्टॉर्मी को चुप रहने के लिए पैसे दिए थे। ट्रंप के वकील ने भी इस बात को स्वीकार किया था कि उसने ट्रंप की तरफ से पॉर्न स्टार को करीब एक लाख तीस हज़ार डॉलर मतलब करीब एक करोड़ सात लाख रुपए दिए थे।
ट्रंप की ओर से पॉर्न स्टार को दिए गए पेमेंट का खुलासा जनवरी 2018 में वॉल स्ट्रीट जर्नल ने किया था। इसी के आधार पर ट्रंप के खिलाफ क्रिमिनल केस चलाने का फैसला लिया गया। एक पैंतीस हज़ार डॉलर का चेक भी है जो ट्रंप ने अपने वकील माइकल कोहेन को दिया था। ट्रंप ने उनके लिए ऐसे 11 चेक साइन किए थे। कोहेन ने ये पैसे पॉर्न स्टार को चुप रहने के लिए दिए थे। लेकिन सबके बाद सवाल खड़ा होता है कि आखिर ट्रंप के सरेंडर के बाद आगे क्या होगा। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ट्रंप के खिलाफ कोर्ट में चार्जिंग डॉक्यूमेंट पेश किया गया था। इसमें लिखा गया है कि किस पर आरोप लगाया गया है, वे किन आरोपों का सामना कर रहे हैं और उन्होंने कौन से कानून तोड़ा है। अमेरिका में हर व्यक्ति को तब तक निर्दोष माना जाता है जब तक कि उसका अपराध साबित नहीं हो जाता। अब यहाँ पर यह बात भी है कि भाई सरेंडर के बाद ट्रंप के साथ भी पूरी क्या कानूनी प्रक्रिया निभाई जाएगी। तो देखिए, रिकॉर्ड के लिए उनके फिंगरप्रिंट्स और फोटो ली जाएगी। हालांकि उन्हें हथकड़ी पहनाई जाएगी या नहीं, इसे लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। ट्रंप के केस का फैसला आने में अभी कई महीने लग सकते हैं। ज्यूरी ने उन पर क्रिमिनल चार्ज लगाते हुए मुकदमा चलाने का फैसला किया है। मंगलवार को संभावित सरेंडर और पेशी के बाद उन पर लगे चार्जेस का खुलासा होगा। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक कोर्ट में पेशी के बाद उन्हें तुरंत छोड़ा जा सकता है, क्योंकि उन पर ऐसे आरोप लगेंगे जिनमें किसी के साथ हिंसा नहीं हुई है या फिर उसे शारीरिक नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। न्यूयॉर्क के कानून के मुताबिक ऐसे मामलों में प्रोसिक्यूटर आरोपी को जमानत पर रखने की मांग नहीं रख सकता। केस चलने तक या फिर आरोप, अ, साबित होने के बाद भी ट्रंप चुनाव के लिए कैंपेनिंग कर सकते हैं। उनके चुनाव में खड़े होने में भी कानूनी तौर पर कोई अड़चन नहीं आएगी। हालांकि क्रिमिनल केस को देखते हुए रिपब्लिकन पार्टी उन्हें उम्मीदवार बनाएगी या नहीं, ये साफ नहीं है। मुकदमे की घोषणा के कुछ देर बाद ट्रंप ने कहा कि डेमोक्रेट्स इससे पहले भी मुझे फंसाने के लिए कई बार झूठ बोलने और धोखा देने का काम कर चुके हैं, लेकिन इस बार उन्होंने एक निर्दोष पर गलत आरोप लगाए हैं। इसके बाद उन्होंने अपने समर्थकों से कानूनी लड़ाई के लिए पैसे मुहैया कराने की अपील करी। उन्होंने अपने चुनाव कैंपेन के जरिए अब तक करीब दो मिलियन डॉलर मतलब करीब सोलह करोड़ रुपए जुटा भी लिए हैं। इससे पहले ट्रंप ने 18 मार्च को चार दिन बाद अपनी गिरफ्तारी की गलत भविष्यवाणी भी करी थी। न्यूयॉर्क में पिछले एक हफ्ते से ज़्यादा समय से ट्रंप के सरेंडर को लेकर तैयारी चल रही है। मिडटाउन में ट्रंप टावर और लोअर मैनहट्टन में क्रिमिनल, अ, कोर्ट्स की बिल्डिंग पर मेटल बैरियर लगा दिए गए हैं। पुलिसकर्मी पूरे शहर में गश्त दे रहे हैं। साथ ही ट्रंप के केस को लेकर अगर प्रदर्शन होता है तो उससे निपटने की भी पूरी तैयारी की जा चुकी है। न्यूयॉर्क पुलिस विभाग के सभी रैंक के अधिकारियों को शुक्रवार को हर हाल में ड्यूटी पर आने को कहा गया है। ट्रंप 2024 में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के लिए तैयारी में जुटे हुए हैं। तो पिछले साल चुनाव में खड़े होने की घोषणा कर चुके हैं। कुछ दिन पहले ही उन्होंने टेक्सास में रैली भी करी थी। मुकदमे की घोषणा के बाद उन्होंने संकेत दिए हैं कि वो 2024 के चुनाव से पीछे नहीं हटेंगे। हालांकि क्रिमिनल केस ट्रंप के राष्ट्रपति बनने में अड़चन पैदा कर सकता है। ट्रंप पर चलने वाले मुकदमे को लेकर व्हाइट हाउस की तरफ से कोई बयान जारी नहीं किया गया है। हालांकि उनके समर्थकों और रिपब्लिकन पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इसे राजनीति से प्रेरित बताया है। ट्रंप के कार्यकाल के दौरान उपराष्ट्रपति रहे माइक पेंस ने सीएनएन से बात करते हुए कहा कि इस तरह की कार्रवाई देश को बांटने पर काम करेगी। वहीं डेमोक्रेटिक पार्टी के लोगों ने कहा कि इससे साबित हो गया है कि कानून के आगे सब बराबर है। राइटर्स के पिछले हफ्ते के एक पोल के मुताबिक चवालीस परसेंट रिपब्लिकन मानते हैं कि अगर ट्रंप पर क्रिमिनल मुकदमा चलता है तो उन्हें अगले साल के चुनाव से दूर हो जाना चाहिए।
वहीं ट्रंप के पूर्व वकील माइकल कोहेन ने कहा कि मुझे 2016 में चुनाव से ठीक पहले चुप रहने के लिए करीब एक लाख तीस हज़ार डॉलर दिए गए थे। हालांकि ट्रंप ने डैनियल्स के साथ सेक्सुअल रिलेशंस के आरोपों को खारिज किया है। उनका कहना है कि मामला राजनीति से प्रेरित है, मतलब कि सीधे तौर पर उनके जो विरोधी हैं वो इस पूरी बात का फ़ायदा उठाने के लिए और उनको चुनाव के रास्ते से हटाने के लिए ही ये सब कर्मकांड कर रहे हैं। ऐसा इसलिए बताना ज़रूरी है कि भाई देखिए, जो राजनीति है वो राजनीति होती है, फिर चाहे आप भारत की बात कर लें, पाकिस्तान की बात कर लें या फिर अमेरिका जैसे डेवलप्ड कंट्री की बात कर लें, हर कोई चुनावी फेर में इस तरीके से फंसता है कि फिर उसके बाद कुछ रह नहीं जाता। आप लोगों का इस मामले में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।